Hello friends, welcome to World Paakshala. आज हम बनाने वाले हैं हलीम के लड्डू। ये लड्डू जोड़ी जोड़ों के दर्द के लिए और हड्डियों के लिए बहुत अच्छे होते हैं और विंटर में खाए जाते हैं। चलिए उसकी प्रोसेस चालू करते हैं। एक पाव कप मैंने हलीम के सीड लिए हैं। ये देखिए, साफ़ करके लिए हैं मैंने। एक बड़े बर्तन में हम इसे डालेंगे। अब इसमें हम पानी डालेंगे। उसके लिए मैंने नारियल का पानी लिया है, बट मेरा थोड़ा वेस्ट हो गया था इसलिए मेरे पास कम है। आप जितना भी नारियल का पानी है उतना लीजिए। उसके, उसमें ही हम सादा पानी डालेंगे। हमें हलीम सीड के पाँच गुना पानी डालना है। सो हमारा पाव कप हलीम सीड है तो हम सवा कप पानी डालेंगे और उसमें नॉर्मल पानी या नारियल का पानी दोनों मिला के सवा कप होना चाहिए। अब हम इसे अच्छे तरीके से मिला लेंगे पानी में। देखिए, मैं इसे अच्छे तरीके से मिला रही हूँ। ये थोड़ा पानी पहले जल्दी नहीं एब्जॉर्ब करते, फिर कुछ देर में एब्जॉर्ब करते। ये देखिए, अब हमें इसे दो से तीन घंटे के लिए भीगने के लिए छोड़ देना है। अभी मैं इस पे ढक्कन रख के इसे भीगने के लिए छोड़ दूँगी, उसके बाद हम देखेंगे। देखिए, तीन घंटे बाद मैं देख रही हूँ। देखो, हमारे हलीम सीड कितने फूल गए, कितने बड़े बड़े हो गए और ये थोड़ा स्टिकी हो जाता है। उसके लिए मैंने तीन बड़े चम्मच काजू लिए, तीन बड़े चम्मच बादाम, दो चम्मच Sunflower Seed एंड खरबूजा सीड लिए और ये एक मीडियम साइज़ का कोकोनट को ग्रेट करके लिया है जो एक कप है और एक कप गुड़ लिया है। चलते आगे के प्रोसेस में। उसके लिए मैंने एक बड़े कढ़ाई में मैं गुड़ डाल रही हूँ। उसके ऊपर हम हलीम सीड डालेंगे जो भिगो के रखे हैं। इसी में हम अभी हमने जो नारियल ग्रेट करके रखा है वो भी डालेंगे। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे मिला के ऐसे ही छोड़ दीजिए, बट मैं अभी बना रही हूँ तो मैं इसे आज मैंने ऑलरेडी चालू की है गैस की, सिम पे है वो, तो हमारा बर्तन तब तक गर्म हो रहा है और हम, हमारा गुड़ पिघलना शुरू हो जाएगा। हलीम सीड में बहुत ज़्यादा पानी होता है, अभी वही हेल्प करेगा हमें गुड़ को पिघलाने में और नारियल में भी थोड़ा मॉइस्चर होता है। अभी हम इसे अच्छे तरीके से चलाएंगे। ये देखिए, मैं ऐसे दबा दबा के गुड़ को फोड़ने की कोशिश कर रही हूँ। अब अगर आपके पास टाइम है तो ऐसे ही दस मिनट छोड़ दिए, ऑटोमेटिक गुड़ पतला हो जाएगा, बट तब गैस की आंच ना चालू करें, ऐसे ही बर्तन में मिला के छोड़ दीजिए। ये देखिए, पाँच मिनट के बाद मैं अच्छे से चला रही हूँ सिम पे। देखो, ऑलमोस्ट गुड़ हम, हमारा पिघल चुका है और अब मैं ते, आँच तेज़ कर दूँगी और इसका मॉइस्चर हटाने में हमें हेल्प हो जाएगी आँच तेज़ पे। आप स्लो में भी कर सकते हो, बट अगर आपकी आँच तेज़ है तो आपको ध्यान रखना है कि नीचे से ना जले। कोकोनट बहुत जल्दी लग जाता है नीचे। इसे अच्छे तरीके से चलाते रहिए। देखिए, पाँच मिनट बाद ये कितना अच्छे से हो चुका है, बहुत सारा मॉइस्चर कम हो चुका है इसमें। इसे चलाते रहिए अच्छे से। इसे इसी तरीके से मैं दस मिनट और चलाऊंगी। दस मिनट बाद सारे मेवे इसमें डाल देंगे हम, काजू, बादाम, खरबूजा के बीज और Sunflower Seed, और इसे मिलाएंगे। इसे अभी हमें और पाँच से दस मिनट पकाना पड़ेगा जब तक इसमें का मॉइस्चर ख़त्म नहीं हो जाता है। अभी इसमें मॉइस्चर है और वही भूनते भूनते हमारे जो हमने ड्राई फ्रूट डाले वो भी भून जाएंगे। अगर आप ड्राई फ्रूट नहीं डालना चाहते तो आप स्किप भी कर सकते हो या आपके मर्ज़ी से कोई और ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हो। ये देखिए, सात मिनट बाद मैं अभी ये जायफल डाल रही हूँ, कद्दूकस कर रही हूँ जायफल को। आप इलायची पाउडर भी डाल सकते हो या आपको दोनों पसंद नहीं है तो आप वो भी स्किप कर सकते हो, बट गुड़ वाले इसमें जायफल ज़्यादा अच्छा लगता है। ये देखिए, मैंने पूरे जायफल में से पाव जायफल डाला है। मुझे जो भी मैं गुड़ वाला मीठा बनाती हूँ उसमें जायफल प्रेफर करती हूँ। आप अगर नहीं पसंद करते हो तो आप कैन स्किप भी कर सकते हो। अभी हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और दो से तीन मिनट और चलाएंगे। ये देखिए, अभी हमारा मिश्रण बहुत सूख गया ऐसे दिख रहा है ना आपको, बट हमें इसमें मॉइस्चर है, हमें और चलाना पड़ेगा थोड़ा सा। और इसमें घी डालने की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि नारियल अपना तेल छोड़ता है बुनाई के बाद। जब उसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाता है ऑटोमेटिक उसका ऑयल रिलीज़ होता है। ये देखिए, मैं दिखा रही हूँ आपको, ये अभी थोड़ा सा मॉइस्ट है बट थोड़ा बॉल कंसिस्टेंसी में आ रहा है। अभी हमें इसे और पाँच मिनट चलाना पड़ेगा। ये देखिए, पाँच मिनट चलाने के बाद अभी ये बहुत गर्म है, आप देख के बना के देखिए। देखो कैसे ऑयल ऑयल बाहर आ रहा है कोकोनट का और मॉइस्चर ख़त्म हो चुका है। अब ये लड्डू बनाने के लायक हो गया है। अभी हमें इसे गैस की फ्लेम बंद करके हमें इसे इसी कढ़ाई में अच्छे से साइड में करके पूरा ऐसे फैला देना है और ठंडा होने देना है कि हम लड्डू बना सके। पूरा ठंडा नहीं करना है, गुनगुना जब रहेगा ये तभी हमें लड्डू बनाने। ये देखिए दस मिनट बाद ये गुनगुना है और ये देखिए और कितना ड्राई हो चुका है, क्योंकि हमारी कढ़ाई गर्म थी उसी से और थोड़ा मॉइस्चर कम हो चुका है। अभी हम बनाते हैं इसके लड्डू। मैं थोड़े बड़े साइज़ के लड्डू बना रही हूँ, आप छोटे भी लड्डू बना सकते हो, जैसे आप जितना एक टाइम खाना चाहते हो, छोटे बड़े आपके मर्ज़ी से लड्डू बना सकते हो। ये देखो लड्डू बनाना भी कितना जल्दी हो जाता है।
इसी।
इसी तरीके से मैंने सारे लड्डू बना लिए हैं। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना। Thanks for watching.